Hey guys welcome back, कैसे हैं आप सर दोस्तों बालों के रिलेटेट आज जो वीडियों हैं आप लोगे साथ शेयर करने वाले हूं बहुत परफेक्ट है, बहुत बढ़िया है बालों को जड़ों से तो काला करता करता है, ग्रे हैर की समस्या को खतम करेगा ही इस महँडि को बनाने के लिए सबसे पहली जीज जो हमें चाहिए वो है बे रिके पत्तों का पाउडर हमने वो लेना है एक चमच और अब मैं इसके अंदर डालने वाली हूँ एक चमच हीना पाउडर हीना मेहंदी आपने इसके अंदर एक चमच डालनी है और थर्ड इंग्रीडिन मैं इसके अंदर एक चमच नीम का पाउडर डालूगी नीम के पत्तों का powder जो easily available होता है online मिल जाता है वो इसके अंदर डालिए अब आपने तीनों चीजों को अच्छी तरह से mix करना है और gas on करके इसको roast करना है पूरी तरह से साड़ना नहीं है काला बहुत ज़ादा काला नहीं करना है just इसको roast करना है और बहुती कम आपने इसको roast करना है पूरा नहीं भूरना है roast करने के बाद आपने इसके अंदर पानी mix करना है gas को बंद करके फिर पानी मिलाईएगा उसके बाद आपने पूरी रात इसको इसी तरह से ढटके रखना है next day आपने इसका use करना है ये महंदी इतनी लाजवाब त्यार होगी बहुती नाच्रल, बहुती क्लीन, एक दम से बलैक इसके साथ मैं एक चीज और भी बता दूँ के जो बेरी के पत्ते होते हैं ये बालों को काला करने में हमारी बहुत मदद करते हैं और नीम के पत्तों में भी ऐसे तत्त पाए जाते हैं जो हमारी बालों को जड़ों से काला करने के साथ रूसी, डैंडर्फ, जुएं ये सब भी खतम करते हैं बालों में शाइन भरते हैं, मजबूती लेकर आते हैं तो इस तरह से हीना के साथ इन दो पत्तों का मिक्स्चर तयार करके महंदी बना कर अपने बालों में लगाएं पीनेजर भी इसका यूज कर सकते हैं बहुती क्लीन एंड फ्रेश महंदी तयार होगी नैचरल है कोई केमिकल नहीं है ट्राई जरूर कीजेगा हफते में दो बार इसका यूज कीजेगा और लगातार तीन महीने तक रेगुलर इसका यूज करें देखेगा रिजल्ट कितना अच्छा आपको मिलेगा आपके बाल नैचरल तरीके से किस तरह से काले शाइनी ब्लैक और क्लीन होंगे तो ट्राई करें अगर वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों तक शेर जरूर कीजेगा तो एबरिवन आई होब वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक, शेर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें कमेंट करके बताईएगा वीडियो कैसा लगा मिलती हूँ नए वीडियो में बाई बाई टेक्या लव याल